अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Asfaz Home Cooking में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं आपके साथ strawberry cake की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत आसान है इसको बनाना, बहुत स्पॉन्जी और मज़ेदार सा केक बनकर तैयार होगा। और इस केक को मैंने पतीले में बनाना बताया है और इतनी आसान रेसिपी मैंने आपको बताई है कि बिगिनर्स भी इस रेसिपी को बना सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। और आप इस केक को किसी भी पार्टी के लिए भी बनाकर सर्व कर सकते हैं, मेहमानों के सामने बनाकर सर्व कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कुछ अच्छा खाने का मूड हो रहा है तो अपने लिए भी बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो चलें इस मज़ेदार से स्पंजी soft cake को हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बॉल में अंडे शामिल कर देंगे। दो अदद अंडों का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ। उसके साथ साथ ऑयल भी शामिल कर देंगे। वन थर्ड कप ऑयल शामिल करेंगे, यानी सबसे पहले हमने लिक्विड चीज़ों को इस्तेमाल करना है। तो इन दोनों चीज़ों को हम डाल देंगे और साथ ही साथ इसमें स्ट्रॉबेरी फ्लेवर भी ऐड कर देंगे। मैं इसमें स्ट्रॉबेरी एसेंस शामिल कर रही हूँ वन टीस्पून के बराबर। अगर आपके पास स्ट्रॉबेरी एसेंस नहीं है तो आप वनीला भी शामिल कर सकते हैं। बस इस तरह से वन टीस्पून इसमें शामिल कर देंगे और इन तीनों चीज़ों को हम डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बस हमने जब तक मिक्स करना है, जब तक इसका पेल कलर ना हो जाए, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और अभी आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है। तो अब हम ड्राई इंग्रेडिएंट को इसमें शामिल कर देंगे। सबसे पहले मैं इसमें मैदा शामिल कर रही हूँ एक कप के बराबर। छान लेंगे इसको थोड़ा सा, साथ ही साथ इसमें चीनी भी शामिल कर देंगे। ये भी एक कप है, ये रेगुलर शुगर है जिसको मैंने घर में ही ग्राइंड कर लिया था। ये डाल देंगे और डालने के बाद इनको हम मिक्स कर लेंगे और साथ ही साथ इसमें एक टीस्पून बेकिंग पाउडर भी शामिल कर देंगे। इन तमाम चीज़ों को डालकर हम अच्छी तरह से छान लेंगे। और अब इन तमाम चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। बस इस तरह से हम इनको मिक्स करते रहेंगे और जहाँ कहीं आपको लगे कि बैटर थोड़ा सा टाइट है, थोड़ा सा हार्ड हो रहा है, तो आप इसमें दूध शामिल कर सकते हैं। और मिक्सिंग के दौरान ही आप देख लीजिएगा कि काफ़ी ज़्यादा बैटर जो है ये हार्ड हो रहा है, तो इसमें मैं दूध शामिल करूँगी। और दूध भी आप फ़ौरन से शामिल मत कीजिएगा, यानी दूध को भी अगर आपने शामिल करना है तो थोड़ा थोड़ा करके शामिल करेंगे। वन थर्ड कप टोटल मैंने दूध लिया है, तमाम मैं शामिल करूँगी मगर थोड़ा थोड़ा करके शामिल करेंगे, क्योंकि मिक्सिंग के दौरान ही आप चेक कर लिया करें कि अगर बैटर थोड़ा सा टाइट हो रहा है तो आप उसको दूध शामिल करके थोड़ा सा इसको लूज़ कर सकते हैं।
बस इस तरह से हम मिक्स करते रहेंगे हल्के हाथ से ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। थोड़ा थोड़ा करके दूध भी शामिल कर देंगे। तमाम दूध मैंने इसमें शामिल कर दिया था क्योंकि मुझे थोड़ा सा हार्ड लग रहा था तो मैंने इसमें दूध शामिल कर दिया था। और ख़्याल रखिएगा कि दूध को रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, फ्रिज से निकाल कर आप दूध को मत ऐड कीजिएगा, यानी आप कोई भी चीज़ अगर इसमें ठंडी शामिल करेंगे तो केक आपका राइस नहीं होगा। और इस वक्त आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ये मिक्स हो चुका है, बिल्कुल रिबन की तरह से नीचे गिर रहा है। तो इसकी बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो इसको बस अब पहले से ग्रीस किए हुए एक मोल्ड में हम शिफ्ट कर देंगे। मोल्ड को पहले से ग्रीस करके रख लिया करें, मैंने इसमें बटर पेपर लगा लिया है। इससे क्या होता है कि इस केक आसानी के साथ निकल जाता है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप मैदा भी इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं, अच्छे मिकदार में करके इसको ग्रीस करके रख सकते हैं। इसके अलावा घर में कोई सा भी पेपर हो तो आप वो भी इसमें नीचे लगा सकते हैं और ग्रीस कर सकते हैं। बस इस तरह से मैंने सारा बैटर इसमें पोर कर दिया था। बैटर पोर करने के बाद इसके हम बबल्स रिमूव कर देंगे, इसको हम टैप कर लेंगे। टैप कर लेंगे या तो फिर इसके अलावा आप किसी भी वुडन स्टिक के साथ इसका आप बबल्स रिमूव कर सकते हैं। उसको प्री हीटेड स्टोव ओवन में मैंने रख दिया था, जिसको मैंने पंद्रह मिनट पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था। मीडियम आंच पर इसको रखेंगे। बस कवर करके रख देंगे इसको फोर्टी से फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए। उसके बाद फिर मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊंगी। ये केक एग्जैक्ट 45 मिनट्स में बेक हो गया था और आप देख सकते हैं माशाल्लाह ऊपर से भी कितना अच्छा बेक हुआ है, काफ़ी अच्छा इस पर कलर आया है। और इसको हम सेंटर से चेक करेंगे। सेंटर से चेक करते हैं इसलिए क्योंकि सेंटर वाला पार्ट देर से बेक होता है, स्टिक क्लीन निकल रही है। तो बस इसको हम यहाँ से निकाल लेंगे केक को और कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे। जब तक ये कम्प्लीटली ठंडा होगा तब तक हम इसके लिए फ्रॉस्टिंग रेडी कर लेंगे। फ्रॉस्टिंग के लिए हम एक कप व्हिपिंग क्रीम को इसमें शामिल कर देंगे। एक बॉल में चिल्ड व्हिपिंग क्रीम है, बस जमी भी नहीं होनी चाहिए, चिल्ड होनी चाहिए। इसको हम डाल देंगे। और ये आप ख्याल रखिए ये स्वीटेंड व्हिपिंग क्रीम है, इसमें किसी भी किस्म की मुझे चीनी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। अगर आपको चीनी की ज़रूरत है, अगर आपकी क्रीम फीकी है तो आप इसमें चीनी शामिल कर सकते हैं, रेगुलर शुगर को पीस लीजिएगा या फिर आप इसमें कंडेंस मिल्क भी शामिल कर सकते हैं। अभी आप देखिए इसको हार्ड पीक्स बनना शुरू हो गए हैं, यानी तकरीबन पाँच से छः मिनट में ये अच्छी तरह से बीट हो गई थी, ये गिर नहीं रही है, इस वक्त बिल्कुल रेडी है। तो इसको मैं अब इसमें फ्रिज में रख दूंगी जब तक हम केक की कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले केक की साइड्स को हम अलग कर देंगे। नाइफ़ की मदद से मैंने इसकी साइड्स अलग कर दी थी। इस तरह से बस नाइफ़ की मदद से साइड्स को हम सेपरेट कर देंगे मोल्ड से, ताकि ये केक आसानी के साथ निकल सके। इसके बाद हम इसको निकाल लेंगे मोल्ड से। किसी भी चीज़ में आप इसको उल्टा करके रख दीजिएगा। और बटर पेपर की वजह से बहुत ज़्यादा इजीली ये केक निकल कर आ गया था। ये देख लें काफ़ी अच्छा बेक हुआ है, नीचे से भी काफ़ी अच्छा बेक हुआ है केक। बस इसका हम बटर पेपर रिमूव कर देंगे।
ये देख लें माशाल्लाह कितना अच्छा ये केक बेक हुआ है, सॉफ्ट और स्पंजी केक बनकर तैयार हुआ और राइस भी काफ़ी अच्छा हुआ था। तो बस अब इसको हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम केक की साइड्स को रिमूव कर देंगे, यानी यहाँ से इसको कट कर लेंगे। थोड़ी सी ये हार्ड होती हैं, आपने नोटिस किया होगा जब भी आप केक घर में बनाते हैं तो इसकी जो साइड्स होती हैं थोड़ी सी हार्ड होती हैं और जब हम कट कर रहे होते हैं नाइफ़ मुश्किल से चलती है, इसलिए इसकी हम साइड्स को अलग कर देंगे। इसके अलावा शुगर सिरप भी इसमें सही से एब्जॉर्ब नहीं होता है, तो साइड्स को अलग कर देना बेहतर है। सारी साइड्स को हम इस तरह से अलग कर लेंगे, उसके बाद हम सेंटर से इसको कट करेंगे। देख लें थोड़ी सी साइड हार्ड है, तो बस अब इसको हम सेंटर से कट करेंगे। नाइफ़ की मदद से भी आप कट कर सकते हैं, आप धागे की मदद से भी कर, कर, कट कर सकते हैं। जिस तरह से आपको कन्वीनियंट हो आप उस तरह से कट कर लीजिएगा। आप इस केक को धागे की मदद से भी कट कर सकते हैं, बिल्कुल सेंटर में आप धागा रखकर आप इसको कट कर सकते हैं और बिल्कुल स्मूथ कटिंग होती है धागे से भी। और अभी आप देख सकते हैं किस तरह जालीदार ये केक बना है, काफ़ी सॉफ्ट और स्पंजी केक ये बनकर तैयार हुआ था। अब जो टॉप है उसको भी हम अलग कर देंगे, थोड़ा सा अनइवन पार्ट है तो उसको हम इक्वल करना है इस केक को, तो हम ऊपर वाला जो टॉप है उसको भी हम इस तरह से लेवल कर लेंगे। और अभी आप देख लें टॉप मैंने अलग कर दिया, मगर फिर भी मैं इसके तीन लेयर बनाऊंगी। अभी ये दो लेयर्स बनी थी, इसके टॉप को जो हमने हटाया था उसकी भी मैं थोड़ा सा जो अनइवन पार्ट है ऊपर से वो हटा दूंगी। उसको मज़ीद जो लेयर है वो हम थर्ड लेयर में कन्वर्ट कर देंगे। इस लेयर को हम सेंटर में रख देंगे। अब इन तीनों लेयर्स को हम शुगर वाटर से कोट करेंगे। थोड़े से पानी में टू टेबल स्पून में शुगर शामिल कर दूंगी, इसको मैं डिज़ोल्व कर लूँगी। चीनी को अच्छी तरह से डिज़ोल्व कर लेंगे और तीनों लेयर्स को हम अच्छी तरह से पानी के साथ सोक कर देंगे। इससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और moist cake ये बन जाता है और काफ़ी देर तक ये फ्रेश रहता है। तमाम लेयर्स को हम बस इस तरह से शुगर वाटर के साथ इस तरह से कोट कर देंगे और अच्छी तरह से आप शामिल कीजिएगा इसमें शुगर वाटर।
अब इसके बाद हम इसमें क्रीम को अप्लाई करेंगे जो हमने फ्रिज में रख दी थी। क्रीम को भी आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसमें मैंने स्ट्रॉबेरीज़ को थोड़ा सा क्रश कर लिया था। फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ को क्रश करने के बाद इसमें शामिल कर दिया था। एक लेयर हम इस तरह से स्ट्रॉबेरीज़ की रख देंगे। इसकी क्वांटिटी भी आप कम या ज़्यादा अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं। इस तरह से हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद वो जो हमने टॉप हटाया था वो हम सेंटर में रखेंगे, सेंटर में यूज़ करेंगे। इसके ऊपर भी हम क्रीम लगा देंगे जिस तरह से रिक्वायर्ड हो आपको। उसके बाद दोबारा से हमने इसमें क्रीम स्ट्रॉबेरीज़ की एक लेयर लगा दी थी। उसके बाद फिर हम उसमें जो हमने सेंटर निकाला था वो हम टॉप पर रख देंगे। उस, उस पर भी हम क्रीम लगा देंगे। अच्छी तरह से बस क्रीम लगा देंगे तमाम तरफ से, सब तरफ से हम इसको बिल्कुल कवर कर देंगे क्रीम के साथ। बस इस तरह से हम इसको क्रीम लगाते जाएंगे। साइड्स पर भी हमने इसमें इस तरह से क्रीम लगा दी थी। उसको मैंने ज़्यादा फाइन भी नहीं किया था केक को, क्योंकि मैं थोड़ा सा इसमें डिज़ाइन बनाना था, तो मैंने इसलिए इस केक को ज़्यादा फाइन नहीं किया था, ज़्यादा स्मूथ नहीं किया था। जहाँ से भी आपको कोई खाली हिस्सा नज़र आ रहा है आप उस जगह पर क्रीम लगा सकते हैं, डबल लगा सकते हैं क्रीम को, ताकि ये अच्छी तरह से कोट हो जाए। क्रीम के साथ अच्छी तरह से कोट करने के बाद इसमें आप डिज़ाइन बना लीजिएगा। किसी भी तरह से आप बना सकते हैं। अगर आपको डिज़ाइन नहीं बना बनाना तो आप स्मूथ भी कर सकते हैं इस केक को, अच्छी तरह से स्मूथ कीजिएगा। बस इस तरह से तमाम केक पर मैंने लाइनिंग कर दी थी। इसकी टॉप पर भी मैंने लाइनिंग कर दी थी। अगर आपको लाइनिंग नहीं करनी है, कोई डिज़ाइन नहीं बनाना है, तो आप इसको सिंपल भी रख सकते हैं। इस तरह से लाइनिंग करने के बाद उसके बाद मैंने फ्लावर्स बना दिए थे। थोड़ा सा इसको हम थोड़ा डेकोरेट करेंगे। आपको जो भी डिज़ाइन पसंद हो, जो भी आप इसमें बनाना चाहते हैं फ्लावर, आप वो बना सकते हैं। इस तरह से मैंने तमाम केक की साइड्स को डेकोरेट कर दिया था। इसके बाद मैंने नोज़ल चेंज कर दी थी। नोज़ल चेंज करके मैंने एक फ्लावर बना दिया था सेंटर में।
उसके बाद स्ट्रॉबेरीज़ के साथ मैंने इसको डेकोरेट कर दिया था और काफ़ी टेस्टी मज़ेदार से सॉफ्ट और स्पंजी केक बनकर तैयार हुआ था और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत था और खाने में मुझसे भी ज़्यादा लजीज बना था। और आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितना अच्छा ये केक बनकर तैयार हुआ है। काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी केक बना था। मैं आपको इसको कट करके भी दिखा देती हूँ। इसकी लेयर्स मैं आपको दिखाऊंगी किस कदर सॉफ्ट थी और स्पंजी थी। बहुत मज़ेदार केक बना था। आप इस केक को बर्थडे पार्टीज़ के लिए भी बना सकते हैं। इसके अलावा मेहमानों के लिए भी बनाकर सर्व कर सकते हैं और अपने लिए भी बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह कितना अच्छा ये केक बना है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपना फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा, कमेंट से बताइएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ दोबारा आऊँगी, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।